नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं रोजर बिन्नी के बारे में। और आप तो जानते ही होंगे कि ये विश्व कप विजेता टीम के सदस्य रह चुके हैं। रोजर बिन्नी का जन्म 19 जुलाई सन 1955 को बेंगलोर में हुआ था। इनका पूरा नाम रोजर माइकल हम्फ्रे बिन्नी है। इनके बेटे का नाम स्टुअर्ट बिन्नी है और इनके बहू यानी स्टुअर्ट बिन्नी की पत्नी का नाम है मायंती लंगर। स्टुअर्ट बिन्नी भी भारत के लिए क्रिकेट खेल चुके हैं और मयंती लंगर अपने प्रोफेशन से एक स्पोर्ट एंकर हैं। रोजर बिन्नी को इनके विश्व कप में शानदार गेंदबाजी के लिए याद किया जाता है। वैसे तो इनके नाम के आगे ऑलराउंडर का टैग लगा है और ये एक अच्छे ऑलराउंडर भी थे, लेकिन उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप में इनकी गेंदबाजी बहुत ही अच्छी रही थी। इन्होंने पूरे वर्ल्ड कप में कुल 18 विकेट हासिल किए, जो भारत के लिए काफ़ी कारगर साबित हुआ। लेकिन रोजर यहीं नहीं रुके थे। इन्होंने 1985 वर्ल्ड चैंपियनशिप में भी कुल 17 विकेट हासिल किए थे। उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 20 जून को काउंटी ग्राउंड पर इन्हें मैन ऑफ द मैच के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नतीजन भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 118 रन से एक बड़ी शिकस्त दी थी। रोजर ने भारत के लिए 27 टेस्ट मैच खेले, जिसमें 830 रन बनाए और 5 अर्धशतक भी लगाए। गेंदबाजी करते हुए इन्होंने सैंतालीस विकेट भी लिए। 101 रन देकर 8 विकेट इनका सबसे अच्छा स्पेल रहा। रोजर बिन्नी ने भारत के लिए बहत्तर वनडे मैच खेले, जिसमें एक अर्धशतक लगाया। इस एक अर्धशतक की मदद से इन्होंने छह सौ उनतीस रन बनाए। गेंदबाजी में भी अच्छा प्रदर्शन करते हुए इन्होंने 77 विकेट हासिल किए, जिसमें 29 रन देकर 4 विकेट इनका बेस्ट स्पेल रहा। बिन्नी ने अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर की शुरुआत अपने ही घरेलू मैदान चिन्नास्वामी स्टेडियम से की थी और इन्होंने अपने डेब्यू मैच में ही पाकिस्तान के खिलाफ खेलते हुए इमरान खान और सरफराज नवाज जैसे गेंदबाजों का सामना कर 46 रनों की पारी खेली थी। बिन्नी के अंदर बल्लेबाजी, गेंदबाजी के साथ-साथ फील्डिंग करने का भी अद्भुत क्षमता था। 27 दिसंबर 2012 में बिन्नी को बीसीसीआई के चयन पैनल के 5 सदस्यों में से एक के रूप में नियुक्त किया गया था।